कक्षा दो के विद्यार्थियों, आपका हिंदी व्याकरण की कक्षा में स्वागत है। आज हम संज्ञा संज्ञा के बारे में, संज्ञा की परिभाषा और इसके प्रकारों के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि संज्ञा की परिभाषा क्या होती है? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान तथा भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। संज्ञा किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। बच्चों, आपको इस वाली परिभाषा को अपनी नोटबुक में लिखना है। यहाँ से परिभाषा डाल के संज्ञा वाली को लिखना है। आगे है आपका, जैसे मतलब नाम अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे व्यक्तियों के नाम भी लिख सकते हो आप। जैसे इसमें दिया हुआ है अमिताभ बच्चन, नरेंद्र मोदी, महात्मा गांधी, ठीक है। प्राणियों के नाम हैं हाथी, घोड़ा, चिड़िया। वस्तुओं के नाम है कलम, किताब, मेज। इसमें है स्थानों के नाम। स्थानों के नाम कैसे हैं? जैसे ताजमहल, इंडिया गेट, लाल किला, मतलब कोई भी जो जगह है, स्थान है, उनके नाम है ये, ठीक है। भावों के नाम, भाव वो होते हैं जिसको आप महसूस कर सकते हो, देख नहीं सकते हो, सुन नहीं सकते हो। जैसे ममता, माँ की ममता होती है, ठीक है, वो भाव है। भय लगना, डर लगना, उसको आप महसूस कर सकते हो, देख नहीं सकते हो। खुशी, खुशी को भी आप महसूस करते हो। आगे है आपका संज्ञा कितने प्रकार होते हैं, संज्ञा के कितने भेद हैं, भेद हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। नंबर एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। पहले हम पढ़ेंगे इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के बारे में बताते हैं, उन्हें हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे जवाहरलाल नेहरू, दिल्ली, हिमालय, आगरा, भारत आदि। मतलब जो शब्द जो हैं हमें किसी विशेष खास, मतलब उनके नाम से, जैसे हम किसी मतलब किसी विशेष व्यक्ति के बारे में, किसी खास वस्तु के बारे में या किसी खास स्थान के बारे में बताते हैं, उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे खास इंसान का नाम ले लिया, जैसे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, दिल्ली, हिमालय, आगरा, भारत, ये क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। आगे है आपकी जातिवाचक संज्ञा। जिन शब्दों से किसी जाति या समूह का पता चलता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। मतलब जिस शब्द से आपको किसी पूरी जाति के बारे में या कुछ पूरे एक ग्रुप के या समूह के बारे में पता चलता है, उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कक्षा कक्षा मतलब एक कक्षा है जिसमें सारे बहुत सारे बच्चे आते हैं, उसको हम कक्षा कहते हैं। आगे है अध्यापक गण मतलब ज़्यादा अध्यापकों का जो समूह है उसे हम अध्यापक गण कहेंगे। पुस्तकें, बहुत सारी पुस्तकें हैं, ठीक है। औरत, ठीक है, बच्चा, मतलब पूरे समूह का, समूह को मतलब पूरे कोई कह देते हैं हम, कोई खास का नाम लेके नहीं कह रहे हैं हम। बच्चा मतलब बच्चे का नाम नहीं लिया है, बस खाली उसकी जाति है, मतलब बच्चा है वो भैया, फूल आदि, ठीक है। ये हो गया आपका जातिवाचक संज्ञा। आगे है भाववाचक संज्ञा। जिन शब्दों से गुण, दोष, भाव या या अवस्था का पता चले उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जिनसे हमें किसी के गुण, दोष या भाव अवस्था का पता चलता है उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मीठा, खट्टा, कड़वा, जिसे हम महसूस कर सकते हैं, बचपन, बुढ़ापा आदि। इसमें देखो बच्चों, हम इसमें साथ ही एक एक्सरसाइज भी करते हैं। नीचे दिए गए चित्रों को सही नाम से मिलाएं। अब इनमें बहुत सारी चित्र दिए हैं, उनको बीच में ये लिखा भी हुआ है, इसके साथ हमने मिलान करना है। इसमें जो है आपको जो संज्ञा के तीन प्रकार हैं उनसे रिलेटेड, उनसे संबंधित पिक्चरें दी गई हैं, आपको इनको साथ में मिलाना है। जैसे वस्तु, और यहाँ जो पिक्चर्स पड़ी हैं जैसे पेन है, ये बच्चे मतलब केक काट रहे हैं, खुशी मना रहे हैं। ये राजा है, ये इंडिया गेट की फ़ोटो है आपके पास, तस्वीर है, ये साधु महात्मा है कोई, ठीक है, ये ताजमहल है, ये मेज है और ये आ, मतलब बच्चे के साथ उसकी माँ है। तो आपको वस्तु कौन कौन सी हुई यहाँ, पेन और मेज जो है ये वस्तु हो गई, ठीक है। अब व्यक्ति कौन कौन से हैं यहाँ, ये देखो, ये राजा हो गया और ये ये भी व्यक्ति है ये, और राजा भी। आगे है स्थान। स्थान कौन कौन से हैं, जैसे इंडिया गेट क्या है, ये कोई जगह का नाम है, किसी स्थान का नाम है। और ये जो आपका ताजमहल है ये भी एक स्थान है, ठीक है। उसके आगे है भाव। भाव क्या है, ये माँ की ममता है।